और Migration of Gray Whales में आप यहाँ पर देख सकते हैं जो पिक्चर हमें नज़र आ रही बड़ी खूबसूरत सारी, और जो हमारी हेडिंग है that is January to March, यानी जनवरी टू मार्च में वो वेल्स जो है वो माइग्रेट कर कर जो है वो बोजा लेगून्स जो कि मैक्सिको जो है कैलिफोर्नियन कोस्ट के पास है वहाँ पर आ गई हैं। और यही वो आइडियल टाइम है जिस वक्त आप माइग्रेटरी वेल्स को जो है वो कैलिफोर्नियन कोस्ट के साथ जो है वो देख सकते हैं। और, और जिस वक्त जो है ये पहले जो है वो दिसंबर में जो है वो नॉर्थवर्ड जो है वो मूव करी, साउथवर्ड मूव करी है, उसके बाद जो है इन्होंने मार्च में दोबारा जो है वो साउथवर्ड मूव करना है। तो उन लेगून्स में आकर जो है ये ड्यूरिंग जो है जनवरी फरवरी आलमोस्ट जो है वो वेल्स यहाँ तक पहुँच जाती हैं, लेकिन by mid March majority population जो है वेल्स की वो यहाँ इन लेगून्स तक पहुँच जाती है। और यहाँ पर जो है वो जो है ग्रे वेल्स के जो कब्स हैं वो जो है वो बॉर्न होते हैं between the end of December and start of February. और जो जो न्यू बॉर्न ग्रे वेल्स हैं, जो ये इनके कब्स हैं, ये जो इनके जो बेबीज़ हैं ज़रा देखें, ये 15 फीट लॉन्ग, पहले ही इनका साइज़ जो है वो 15 फीट का है और इनका जो वज़न है वो अबाउट 1500 पाउंड्स है। और इस दौरान जो है ग्रे वेल जो है वो इस छोटे अपने क्लव को जो है या बेबी को अपने बॉडी के साथ साथ ही जोड़ कर रखती है। एक तो ये कि ये मैमल्स हैं, they feed their young ones with their milk. तो अब एक सोचने की बात ये भी है कि पानी के अंदर अगर मिल्क जो है वो होगा तो वो तो डिस्पर्स हो जाएगा, तो फिर कैसे चीज़ होगी। तो ये जो कब्स होते हैं इनका मुंह जो है वो बिल्कुल अटैच होता है जहाँ पे वो जो है मेमोरी ग्लैंड्स हैं इनके, और जो ये मिल्क प्रोड्यूस करती हैं उसमें फ़ैट की जो कॉन्सेंट्रेशन है वो ज़्यादा होती है, तो वो बहुत थिक सा जो है वो मटेरियल होता है जो कि इतनी जल्दी डिज़ोल्व नहीं होता, बल्कि तकरीबन ना डिज़ोल्व होता है वाटर के अंदर। इस तरह कर्व्स जो हैं वो उसको सक कर लेते हैं और उसकी ज़रूरत जो है वो पूरी हो जाती है। तो ऐसे टाइम के अंदर जो है वो वेल्स जो है वो जो मदर वेल है वो अपने उस बेबी के साथ जो है वो बड़ी फ्रेंडली बिहेवियर जो है वो शो करती है और उसको उस छोटी जो है वो वेल के साथ अपने बेबी को जो है प्रोटेक्ट भी करना होता है। तो लिहाजा एक दफ़ा आप जो है देख सकते हैं जो है जनवरी में दिसंबर में कि वो जो है नॉर्थ से माइग्रेट करके जो है वो आ रही हैं कैलिफोर्नियन कोस्ट की तरफ और अकेली हैं। उसके बाद बहुत सारी ऐसी वेल्स आपको जो है वो जाती हुई वापस नज़र आएंगी जिनके साथ जो है वो उनके बेबीज़ जो है वो होंगे। अब ये फेब्रुअरी और लेट जो है अप्रैल का मंथ है उसमें नॉर्थवर्ड वेल्स की माइग्रेशन होनी है। अब ये देखें ये वेल जो है उसके साथ ये उसका बेबी जो है वो जो है वो साथ में जा रहा है। इन्होंने जो है वो बैक नॉर्थ।
नॉर्थवर्ड माइग्रेशन जो है वो स्टार्ट कर दी है। और इसके अन, इसमें भी एक जो है प्रिंसिपल है कि वो जो मेटेड मेल्स होती हैं, जो वेल्स होती हैं फीमेल जो कि मेट कर चुकी होती हैं यहाँ पर, वो जो हैं वो जाएंगी पहले मेल जो ग्रे वेल्स हैं वो जाएंगे। इनका जो गेस्टेशन पीरियड है वो 13.5 मंथ्स का है। इसका मतलब है ये यहाँ पे जो है वो इन्होंने मेटिंग तो कर ली फीमेल ग्रे वेल्स ने, लेकिन जाके जो है वो समर गुजारेंगी आर्टिक ओशन में, वहाँ पे फीड करेंगी और दोबारा जो है बर्थ के लिए इसी प्लेस के ऊपर जो है वो आएंगी, इन्हीं जो है वो लेगून्स में, बोजा लेगून्स की तरफ जो है वो आएंगी। यहाँ पर जो है जो लास्ट में माइग्रेट करने वाली जो वेल्स होती हैं वो ये मदर वेल्स और अलॉन्ग विद the कव्स जो है वो, क्योंकि ये जो मदर कव पेयर है ये यहाँ पे ज़्यादा जो है वो स्टे करता है और क्लोज होता है along to the coast throughout their migration. क्योंकि ये इसमें दो चीज़ें हैं, ये एक तो जो प्रीडेटर्स हैं और specially killer whales, killer whales जो हैं वो आ, आ, जो है टूथ वेल्स की किस्म में शामिल हैं। ये वेल्स जो है वो उन इन छोटे कव्स को जो है वो हमला करती हैं कि उनको खा सकें, और जो है वाइट शार्क्स उनसे बचाने के लिए ये बिल्कुल कोस्ट के साथ साथ अपने जो है बेबी को लेकर जाती है और तकरीबन जो है वो सेवन मंथ तक जो है ये बेबी उस ग्रे वेल के साथ, जो मदर ग्रे वेल है उसके साथ अटैच रहता है और उसकी साइड पर होता है और तकरीबन सिक्स टू नाइन मंथ्स जो है वो उसको फीड करती है ताकि उसका साइज़ इतना बड़ा हो जाए, अब वो इंडिपेंडेंट लाइफ जो है वो गुजारने के काबिल हो जाए। यहाँ पर इस पिक्चर के अंदर आप जो है वो देख सकती हैं फीडिंग ग्राउंड्स और जो है ये यहाँ पर जो है बेरिंग सी जो है वो, और ये आर्टिक सर्कल यहाँ पे जो है अलास्का, उसके बाद जो है observation points, look at this, जहाँ रेड डॉट्स हैं ये उनके ऑब्जर्वेशन पॉइंट्स हैं। यहाँ पर जो है वो लोग जो है वो खड़े होते हैं, यहाँ पे इन हिस्सों में जो है वो कश्तियाँ लेकर भी उतरते हैं कि इस ग्रे वेल की माइग्रेशन को जो है वो जो है देखा जा सके। और ये जो है मेटिंग और क्लेविंग ग्राउंड है जो ये इस कैलिफोर्निया और मैक्सिको के लेगून्स जो हैं यहाँ पर आता है। इसके साथ साथ जो है जो हम एक और चीज़ देख सकते हैं वो है हमारे पास यहाँ पर ग्रे वेल्स जो हैं उनकी बहुत सारी जो है समंदर में ओरिजिनल जो है पिक्चर्स, लुक एट दिस, ये ग्रे वेल जो है नज़र आ रही है समंदर से जो है वो ऊपर नज़र आई है समंदर के अंदर, और ये ये इसने जो है वो जंप किया है। जिस वक्त वो माइग्रेट कर रही है तो वो जो है वो आ, अपनी मूवमेंट जो है वो शो करती है। जिस वक्त यहाँ पर नज़र आई है तो बहुत वाज़ेह इसको देखा जा सकता है। यहाँ पे उसने थोड़ा सा मुंह जो है वो ऊपर निकाला है ग्रे वेल। अब यहाँ इस पिक्चर के अंदर ग्रे वेल को जो है एक जो है एलिफेंट के साथ जो कि लार्जेस्ट टेरेस्ट्रियल मैमल है उसके साथ कंपेयर किया गया। तो ज़रा देखें हाथी का साइज़ और ग्रे वेल का साइज़, तो ये जो है वो तीन मीटर का है और ये फिफ्टी फीट की है। तो अगर हम कैलकुलेशन करके देखें तो इसमें जो है वो ढेर सारे हाथी जो है वो समा सकते हैं। ग्रे वेल्स जो हैं वो जो है इनकी ये डिफरेंट जो है वो पिक्चर्स हैं जो कि आपको बता रही हैं समंदर से बाहर निकली हैं। तो इसका जो वो जो वाइट पैचेस हैं दर हकीकत वो बहुत दूर से इसकी जो है वो आइडेंटिफिकेशन कर देते हैं। लुक एट दिस, ये यहाँ पे बड़ा फ्रेंडली जेस्चर शो कर रही हैं। एक कश्ती में लोग हैं, उन्होंने ग्रे वेल की माइग्रेशन जो है वो देखनी है। तो जो अ, जो रिसर्चर्स होते हैं, जो साइंटिस्ट होते हैं, वो चूँकि बिहेवियर स्टडी कर चुके होते हैं तो वो उनको बहुत करीब से देखकर जो है वो भी देखने की कोशिश करते हैं। तो ये बहुत करीब जाकर जो है वो उसको देखने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये फिनोमेनास जो हैं जो हमें आज इनके बारे में मालूम है, डेफिनेटली इसके ऊपर जब तक ह्यूमन रिसर्च नहीं हुई, जब तक जो है वो उसको देखा नहीं गया, उस वक्त तक जो है इसके बारे में कोई चीज़ हम डॉक्यूमेंट नहीं कर सकते। यहाँ पे ग्रे वेल ने अपना थोड़ा सा जो है वो मुंह खोला हुआ है, ज़रा देखें इसके अंदर आपको टीथ नज़र नहीं आ रही। यहाँ पर इसने मुंह खोला हुआ है, ये यहाँ पर जो है वो मुंह खोला हुआ है। यहाँ देखिए इसका माउथ, यहाँ पे ये इसके जो बेलीन्स हैं वो बड़े वाज़े हैं जो ग्रे वेल्स के। तो अगर हम इसको सर्च करना चाहें, इसके मुतल्लिक मज़ीद जो है वो इन्वेस्टिगेट करना चाहें, तो दुनिया हाज़िर है। अब तो दुनिया ने जो है वो हमें तमाम की तमाम मालूमात अपने डोर स्टेप पे जो है, बल्कि हमारे हाथों में जो है वो पहुंचा दी है। सिर्फ एक हमारा शौक़ ज़रूर होना चाहिए कि हम इसको जो है वो देख सकें। इसमें एक साथ चलते चलते जो है वो हम आपको एक ब्लू वेल्स भी दिखाते हैं कि ब्लू वेल्स जो हैं वो इतनी बड़ी सी हैं, कितना बड़ा इसका मुंह है। और ये जो है वो ब्लू वेल है। ये क्रिल जो एक क्रस्टेशियंस हैं उनको खाने के लिए अपना मुंह कितनी देर तक खुला रखती है और तकरीबन जो है वो इसको सिक्सटीन टन्स जो क्रिल हैं, जो कि क्रस्टेशियंस हैं, वो एक दिन के खाने के लिए जो है वो चाहिए। ज़ाहिर बात है जितना बड़ा साइज़ होगा उतना ही ज़्यादा उसका जो है वो खाना होगा। तो ये ब्लू वेल ने जो है वो अपना फीडिंग के लिए सरफेस के ऊपर आई हुई क्रिल्स के लिए और उसके बाद जो है वो नीचे चली जाएगी। लेकिन ये बहुत गहरे पानियों के अंदर रहती है। ये उसकी जो बेलीन है ये हमें नज़र आ रही है। यहाँ से ये जो इसके नीचे जो लाइंस हैं इस ब्लू वेल्स की जो बड़ी स्पेसिफिक हैं वो नज़र आ रही हैं। और ब्लू वेल इससे पहले बताया आपको, ये ये क्रिल है जो क्रस्टेशियंस हैं, ये वाली पिक्चर जो है शो करिए। इससे पहले भी बताया कि ब्लू वेल जो है वो लार्जेस्ट मैमल है ऑन द अर्थ।